हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो है एनटीए के CUET के यूजी इंग्लिश के पेपर के बारे में बात करने वाले हैं। इंग्लिश के पेपर्स के लिए आपको कौन सी बुक परचेज करनी चाहिए ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जब आप सिलेबस देखेंगे तो सिलेबस तो आप एनटीए की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं लैंग्वेज ए के लिए, लैंग्वेज वन ए और language one B, same paper pattern रहने वाला है। अब देखिए यहाँ पे लैंग्वेज से रिलेटेड कैसे कहे गए हैं, चाहे इंग्लिश लैंग्वेज हो हिंदी हो, यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ इंग्लिश से रिलेटेड कि आपको कौन सी बुक परचेज करनी है। सबसे पहले चीज़ तो आपको 2022 का आप पेपर देख लें किस तरीके से पेपर आया हुआ है। पेपर चैनल्स पे भी अपलोड है वीडियो, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के प्लेलिस्ट से इंग्लिश का पेपर देख सकते हैं किस तरीके से आया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे सिलेबस के बारे में क्या बात की गई है कि कैसे सिलेबस रहने वाला है और इसी तरीके से सिलेबस जो है 2022 में पूछा भी गया। पहला तो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन के बारे में बताया हुआ कि पैसेज जो है तीन टाइप्स के बारे में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे वर्बल एबिलिटी से question, rearranging the parts, choose the correct word, synonyms, antonyms और वोकैबुलरी। इंग्लिश का जब आप पेपर देखेंगे तो बिल्कुल बेसिक्स पेपर था, मतलब ना आप कहेंगे कि ज़्यादा मुश्किल था, ना ही आप कहेंगे कि ज़्यादा आसान था। तो अब इस सिचुएशंस में जो है आपको कौन सी बुक परचेज करनी चाहिए। मार्केट में आपको CUET UG के नाम से जो इंग्लिश की तो बहुत सारी बुक्स आपको देखने को मिल जाएंगी, सैम्पल पेपर्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो क्या वो बुक सफिशिएंट्स है या नहीं है, मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कौन सी बुक्स आपको लेनी चाहिए। बेस्ट रहेगा अगर आप बुक से इंग्लिश को कवर करना चाहते हैं। वैसे इंग्लिश के लिए कोई बुक इतना ज़रूरी नहीं होती, अगर आपकी वोकेबलरी अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग है, टेंसेस सारे चीज़ें अच्छे से जानते हैं तो आपको इंग्लिश की ज़रूरत तो नहीं पड़ने वाली। लेकिन अगर आपको प्रैक्टिस करने के लिए बुक चाहिए तो सबसे बेस्ट बुक आती है, वो आती है ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश अरिहंत की, एस पी बख्शी जी की, ठीक है। अगर आप बुक परचेज करना चाहते हैं और अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं इंग्लिश का, तो एस पी बख्शी जी की सबसे अच्छी बुक है इंग्लिश के लिए, बेस्ट है। और वो बहुत सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए, जैसे बैंक के लिए हो गया, सी डी एस हो गया, एस एस सी के लिए भी हो गया, यू पी एस सी के लिए भी हो गया, सबसे अच्छे से हर टॉपिक्स को और सबसे अच्छी बात प्रैक्टिस क्वेश्चंस अच्छे खासे दिए हुए हैं। अगर आप एंट्रेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हो बेस्ट पार्ट तो ये रहेगा। दूसरा, उसके बाद आप कोई भी सैम्पल पेपर कर लीजिए। पहली बात तो मैं कहूँगा CUET UG 2022 का पेपर ही देख लीजिए, सफिशिएंट से इतना ज़्यादा इंग्लिश में इतना वो नहीं होता। लेकिन फिर भी आपको उसके बाद सैम्पल पेपर परचेस करने हैं या फिर CUET की बुकें परचेस और करना है आपको, तो आप किसी भी पब्लिशर की परचेस कर सकते हैं। दिशा पब्लिशर्स की भी आती है इंग्लिश की, और अदर भी जो है बुक्स आ रही हैं, तो आप उसमें से फिर कोई भी एक बुक परचेस करके, बस ध्यान रखना है आपको, वैसे बेस्ट तो मैं कहूँगा अरिहंत की ही परचेस करें, क्योंकि बहुत क्वेश्चंस अगर हम बात करें सेम सेम क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिल जाएंगे एग्जाम से, जो कि बुक से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से आए। तो इसलिए आप अगर वो कवर कर लेंगे बुक्स, आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो जाएगी। उसके बाद अगर आप चाहें तो कोई भी एक सैम्पल पेपर जो है परचेज कर सकते हैं ताकि प्रैक्टिस आप कर पाएँ, ठीक है। तो इंग्लिश के लिए बेस्ट यही रहेगा, ठीक है। बाकी कुछ अपडेट्स, कुछ भी चेंजेस होंगे तो वो आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा टाइम। Thank you.